NIOS से नहीं करना चाहिए था, जिंदगी खराब हो गई, लाइफ खराब हो गई। Any private college don't accept NIOS. अगर कोई प्राइवेट कॉलेज अगर NIOS को एक्सेप्ट नहीं करता है तो आपको क्या करना चाहिए? एक्सेप्ट करना पड़ेगा। कॉलेज वाला या कहीं भी आपको मना करता है कि हम NIOS को नहीं लेंगे तो आपके पास क्या कुछ होता है दिखाने के लिए? कुछ होता है क्या? नहीं होता है ना। और आपको यह भी नहीं पता है कि हमें आगे करना क्या है। हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में। आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जब आप NIOS से पढ़ाई करते हैं, टेंथ का ट्वेल्थ का पढ़ाई करते हैं और कहीं आप बाहर जाते हैं, जैसे किसी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए जाते हैं या किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए आप अप्लाई करते हैं, और जब वहाँ पर आपको मना कर दिया जाता है कि क्योंकि आप NIOS से हैं, ओपन बोर्ड से हैं, तो हम आपका नहीं लेंगे, तो दिल बड़ा दुखता है और एक ही अफसोस होता है कि मैंने NIOS से क्यों किया था। और ऐसी चीज़ें आज की डेट में बहुत सारे स्टूडेंट फेस कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में मैं वो सॉल्यूशन आपको देने वाला हूं जो NIOS ने एक बड़ा फैसला लिया है और कैसे आपके लिए गुड न्यूज बन सकता है। आखिर कौन सा नोटिस दिखाने के बाद कोई भी कॉलेज आपको रिजेक्ट नहीं कर सकता है, क्योंकि जनरली जब कॉलेज में एप्लीकेशन डालते हैं तो कॉलेज वाले आपको बोलकर ये टाल देते हैं कि ये हम NIOS यानी ओपन बोर्ड वालों को नहीं लेंगे। इस वीडियो को आपको इतना शेयर करना, इतना शेयर करना है कि हर उस बच्चे के पास पहुंचे जो बड़ी मेहनत करके NIOS में एग्जाम लिखता है और उसके बाद इस उम्मीद से मार्कशीट अपने पास रखता है कि ये मेरे लाइफ के लिए होगा। अरे एक बात बताओ ना, कोई ट्वेल्थ क्यों करता है? इसलिए करता है ना, उसने कैरियर के लिए करता है। आप टेंथ ट्वेल्थ क्यों करते हैं? आगे के लिए करते हैं ना। बहुत जल्द मैं और भी वीडियो लेके आने वाला हूँ फार्मेसी कोर्सेज के ऊपर, जिसमें बहुत सारे कंट्रोवर्सी है और बहुत सारे जगह पर मना किया जाता है। और उस वीडियो के बाद यकीन मानिए, अगर आप फार्मेसी में हैं या एमबीबीएस के रिगार्डिंग कुछ है, कोई आपको मना नहीं कर सकता है। पर आज का ये सेशन सबसे पहले हम आपको समझाना चाहेंगे कि आज के सेशन में हम आपको बताने वाले हैं कि क्या कुछ होने वाला है। NIOS ने ऑफिशियली कैसे एक स्टूडेंट को एक नोटिस दिया, मतलब मेल का रिप्लाई दिया, तो हुआ कुछ क्या, ये आपको थोड़ा पहले समझना पड़ेगा। एक हमारे स्टूडेंट हैं सुमित कुमार तिवारी, झांसी से हैं, उत्तर प्रदेश से। तो उन्होंने मुझसे एक सवाल पूछा था कि सर NIOS बोर्ड की क्या वैल्यू है? मैंने कहा NIOS बोर्ड की पूरी वैल्यू है। तो उन्होंने कहा सर ठीक है, NIOS बोर्ड की पूरी वैल्यू है। तो उन्होंने एक दो जगह पूछा होगा, किसी कॉलेज में या कहीं भी पूछा होगा, तो वहाँ पर मना कर दिया कि नहीं, हम NIOS को नहीं लेते हैं, ओपन बोर्ड को नहीं लेते हैं। अब ऐसे कंडीशन में फिर उन्होंने फ़ोन किया कि सर वो तो मना कर रहे हैं। और उनका जो सबसे ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम था वो फार्मेसी कोर्सेज को लेकर था। काफ़ी इस चीज़ को लेकर कंसर्न थे वो और मुझसे रेगुलर मेरे टच में थे। और मेरी एक आदत है, यदि कोई स्टूडेंट प्रॉब्लम में होता है या मुझे कोई अगर कांटेक्ट कर रहा है तो मैं उसे इग्नोर नहीं कर पाता हूँ, तो मैं उसे एज ए फ्रेंडली ही बात करता हूँ। तो मैंने उनसे सारी बातें डाली। तो उन्होंने क्या किया, पीसीआई को तो मैसेज डाला ही डाला था उन्होंने, ठीक है, फार्मेसी कोर्सेज को, साथ में उन्होंने NIOS हेडक्वार्टर को एक मेल डाल दिया था और उन्होंने लिखा कि सर मुझे इतना बता दीजिए कि अगर NIOS बोर्ड भारत सरकार का एक भाग है, एक पार्ट है, तो बाकी जगह पे इसको क्यों मना किया जाता है? क्या इसका कोई ऑफिशियल आप लोग एविडेंस दे सकते हैं कि NIOS बोर्ड की वैल्यू है कि नहीं है? और वो मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ। तो उनके मेल पर NIOS की तरफ से एक ऑफिशियल मेल आता है और उस मेल में कुछ बातें लिखी गई है और उस बात को आपको जानना चाहिए। आप भी अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से नोएडा हेडक्वार्टर को ऐसा मेल कर सकते हैं और आपके पास भी रिप्लाई आएगा और वो जो आपके पास ऑफिशियल नोटिस आएगा, ऑफिशियल रिप्लाई आएगा, उसको आप सेव करके रख सकते हैं और आप किसी भी कॉलेज या किसी भी साइट पे आप उसको दिखा सकते हैं कि मना नहीं कर सकता है। और NIOS ने साफ-साफ ये भी कहा है कि अगर कोई मना करता है तो आप इसकी शिकायत नोएडा हेडक्वार्टर NIOS के हेडक्वार्टर में कर सकते हैं, यानी कि आपकी मेहनत बेकार नहीं जाने देंगे। तो क्या कुछ है पहले एक बार हम देख लेते हैं। National Institute of Open Schooling, और इसका डेट मैं आपको दिखाना चाहूंगा। डेट है 21 मई 2024 और इसमें दिया गया है टू और यहाँ लिखा गया है ईमेल। ये ईमेल हमने यहाँ पर हाइड कर दिया है क्योंकि किसी का पर्सनल ईमेल है तो हमें हाइड करना पड़ा। इस सब्जेक्ट में है NIOS certificate is valid, NIOS certificate valid है ऑल इंडिया, और ये एक सेंट्रल बोर्ड है गवर्नमेंट का। आप सभी जानते हैं NIOS इंडिया के टॉप 3 बोर्ड में से तीसरे पोजीशन पे आता है, जो अपने आप में मायने रखता है। So if any private college don't accept NIOS, अगर कोई प्राइवेट कॉलेज अगर NIOS को एक्सेप्ट नहीं करता है तो आपको क्या करना चाहिए? तो यहां लिखा है डियर, है ना, this is with reference to the request on the subject cited above. In this regard it is to inform you, यानी कि जिस बच्चे ने भी भेजा है उसको इन्फॉर्म किया जाता है that as far as the certificates, जो भी certificate, certificates issued by NIOS are concerned, these are accepted for higher education, government jobs and all other purpose. यानी जैसे सीबीएसई और बाकी बोर्ड्स का हर जगह एक्सेप्ट किया जाता है, NIOS का भी हर जगह एक्सेप्ट होगा। और उसमें साफ-साफ मेंशन है, चाहे कोई भी हायर एजुकेशन हो, गवर्नमेंट जॉब हो या कोई भी पर्पस हो, यहाँ कोई भेदभाव कोई नहीं कर सकता है। The certificate issued by NIOS is accepted by all national, state boards and universities. जो भी सर्टिफिकेट इश्यू किया गया है NIOS बोर्ड की तरफ से, जैसे आपका सर्टि मार्कशीट हो गया या माइग्रेशन सर्टिफिकेट, कुछ भी जो आपने क्वालिफाई किया NIOS को, एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जी हाँ, एक्सेप्ट करना पड़ेगा सभी नेशनल या स्टेट बोर्ड को और साथ में सारे यूनिवर्सिटीज को।
इन केस यदि कोई इंस्टीट्यूट या कोई university doesn't accept NIOS certificate, अगर NIOS के सर्टिफिकेट को लेने से मना करता है, you may contact NIOS headquarter, आप NIOS हेडक्वार्टर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अपने आप में ये एक बड़ा ऐतिहासिक फैसला हम इसको बोल सकते हैं, जो स्पेशली एक स्टूडेंट को इस तरीके से भेजा गया है। देखिए, आप कहने को कह सकते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है, लेकिन आप ये भी तो समझिए, जब कॉलेज वाला या कहीं भी आपको मना करता है कि हम NIOS को नहीं लेंगे, तो आपके पास क्या कुछ होता है दिखाने के लिए? कुछ होता है क्या? नहीं होता है ना। और आपको ये भी नहीं पता है कि हमें आगे करना क्या है, आप चुपचाप बैठ जाते हैं और उसके बाद क्या होता है, बस यही सोचते हैं यार बेकार में NIOS से कर लिया, NIOS से बेकार है, NIOS से नहीं करना चाहिए था, जिंदगी खराब हो गई, लाइफ खराब हो गई, बस रोते पीटते छोड़ देते हैं। क्यों रोते पीटते छोड़ देंगे? जिंदगी की बात है ये, कैरियर की बात है, कोई छोटा मोटा बात है? ट्वेल्थ क्लास है ये, और ट्वेल्थ क्लास के बिहाफ पर ही सारे कैरियर का फैसला लिया जाता है। हम ऐसे ही जाने देंगे? मैं तो साफ साफ पहले भी कहता था कि अगर कोई मना करता है ना, तो उसको साफ साफ कहिए आप हमें रिटर्न दे दीजिए, हम जाते हैं NIOS पे केस करने के लिए कि NIOS वालों तुम लोगों ने मेरी ज़िंदगी खराब कर दी, अगर तुम्हारा सर्टिफिकेट कहीं भी वैलिड नहीं है या कि एक जगह भी वैलिड नहीं है तो हम तुम्हारे पास क्यों करें और बाकी बच्चे क्यों करेंगे? और तुम काहे को कहते हो कि तुम इंडियन गवर्नमेंट के पार्ट हो और भारत सरकार द्वारा संचालित हो? तुम भारत सरकार द्वारा संचालित होकर तुम्हें नहीं लिया जाता। हम जाते हैं ना इसके पास, केस करते हैं, लिख के दीजिए। लेकिन कॉलेज वाले आपको ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि कॉलेज वाले कहेगा हम ये सब नहीं कर रहे हैं, तो फंस गए ना। लेकिन यहाँ पर NIOS का ऑफिस से लिए है, आप खुद भी मेल कर सकते हैं। कहाँ से ईमेल आईडी मिलेगा आपको? आप नॉर्मल गूगल पे सर्च कीजिए NIOS headquarter email ID, आपका रीजनल सेंटर दो तीन ईमेल मिलेगा, सब पे डाल दीजिए। अपना रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस डालिए, अपना एनरोलमेंट नंबर डालिए और अपना मैटर लिखिए, रिप्लाई आएगा आपको। और देखिए कितना अच्छे तरीके से रिप्लाई आया है। मैं तो ये बोल रहा हूँ, यहाँ पर डॉक्टर चुन्नू प्रसाद जो असिस्टेंट डायरेक्टर हैं यहाँ पे, उन्होंने उस बच्चों को स्पेशली, मतलब सुमित कुमार तिवारी को स्पेशली जो है इस तरीके से दे, यहाँ पर डेट भी लिखा है इक्कीस पाँच चौबीस। अब आप क्रॉस चेक कर सकते हैं इस चीज का, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं अगर आप चाहते हैं तो आप भी इस तरह से मेल कर सकते हैं। हो सकता है कि आप सभी के मेल के बाद NIOS इसको पब्लिकली ऑफिशियली ही डाल दे वेबसाइट पे, बट ये इस चीज को हम झुटला नहीं सकते, इसको झूठा नहीं बना सकते हैं ये। तो ये जानकारी मुझे आपको देनी थी। अब NIOS के बारे में तो आपने ये देख लिया, अब आगे बहुत सारी चीजें हैं, कुछ केसेस मैं आपको बता रहा हूं। एक बच्चे से मेरी बात हुई, तो वो कह रहा था कि सर हम NIOS से, है ना, हम NIOS से किए ट्वेल्थ और हम किसी एक मल्टीनेशनल कंपनी में इंटरव्यू के लिए गए। तो जब इंटरव्यू के लिए गए तो उसने कहा हम आपको नहीं लेंगे। बोले रीजन क्या है नहीं लेने का? बोले आप NIOS बोर्ड से है ना, ओपन बोर्ड से, इसलिए नहीं लेंगे। बोले ठीक है सर, आप एक रिटर्न स्टेटमेंट हमें दे दीजिए, मेल दे दीजिए या अपना स्टाम्प मोहर लगा के दे दीजिए, हम NIOS पे जाके एक्शन लेते हैं। उसको लेना पड़ गया। तो कोई भी प्राइवेट कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो या कोई गवर्नमेंट का पर्पस का कोई भी जॉब वगैरह हो, अब NIOS वालों को लेना पड़ेगा, क्योंकि लेते तो पहले भी थे लेकिन कई बार बात को टाल देते थे। लेकिन अब आपके पास एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसकी मदद से आप इंडिया के किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं। और अगर कोई लेने से मना करता है तो आपको सिंपली NIOS हेडक्वार्टर को कांटेक्ट करना है। और NIOS हेडक्वार्टर कांटेक्ट करने का सबसे आसान तरीका बता रहा हूं कि आपको गूगल पे सर्च करना है NIOS का ऑफिशियल ईमेल आईडी और उसमें अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और अपने इनरोलमेंट नंबर के साथ में अपनी प्रॉब्लम को लिखना है। उसके बाद देखिए कैसे वो आपको नहीं लेता है। बताइए कि ये वाला कॉलेज है, यहाँ पर हम गए थे और इस तरह का मिसहैपनिंग हुआ है और हमें नहीं ले रहा है, अब हम क्या करें। प्रॉपर एक रीजन के साथ बताइए, तुरंत नोटिस जाएगा वहां पे कि हाँ जी ऐसे कैसे आप नहीं ले रहे हो। आप वहां का डिटेल दे दीजिए जहां का भी है, उसका प्रॉपर नाम दीजिए, कॉलेज का पूरा डिटेल दे दीजिए। खुद NIOS ढूंढ ढांड के उसके पास जाएगा कि ये विद्यार्थी आपके पास गया था, आपने क्यों नहीं इसको लिया है, उसको लेना पड़ेगा। अब वो रीजन देता रहे। तो ये जो चीज है, जब मैंने इसको देखा तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई, हैरानी तो नहीं हुई क्योंकि मैं NIOS बोर्ड में हूं और मुझे पता है कि NIOS बोर्ड की क्या वैल्यू है, इसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता है। लेकिन मुझे इस बात की खुशी हुई कि वाकई में किसी एक पार्टिकुलर इंडिविजुअल के इस तरह से लेटर दिएगा, बड़ा अच्छा लगा। सो इस वीडियो को आपको इतना शेयर करना है, इतना दबा के शेयर करना है कि हर उस स्टूडेंट्स को पहुंचाइए जो NIOS में पढ़ाई कर रहा है। जैसे आपके पास ये वीडियो पहुंचा है ना, अपने दोस्त यार सब जगह पहुंचाइए। और अगर कल को आपको कोई कहता है ना कि NIOS बोर्ड की वैल्यू नहीं है ना, तो ये वीडियो दिखाइए कि NIOS बोर्ड की कितनी वैल्यू है। और NIOS बोर्ड कोई खामोश या चुप रहने वाला बोर्ड नहीं है, आप यहाँ पर एक्शन भी ले सकते हैं और खुद NIOS आपका साथ देगा। और ये चीजें बदलाव आ रही है, अब एक नया दौर आ रहा है। अब वो माइंडसेट हटाना पड़ेगा लोगों को, जो लोग बोलते थे NIOS की वैल्यू नहीं है, NIOS का यहाँ नहीं लेता है, वहाँ नहीं लेता है, ये वो बागा वगैरह वगैरह। ये वीडियो उन सबों के लिए है। तो again I request to share this video more and more.
सो डैट जितने स्टूडेंट हैं सब कॉन्फिडेंसली किसी भी कॉलेज में या किसी भी इंस्टीट्यूट में जाकर एडमिशन अपना ले सके। सो इसी के साथ इसको ओवर करेंगे, मिलेंगे ऐसे ही नए कंटेंट नए अपडेट के साथ में। डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां आपको बहुत सारे लिंक मिलेंगे, हमारे ऐप वेबसाइट का भी लिंक मिलेगा जहां से स्टडी कर सकते हैं, हमारे free WhatsApp and telegram channel का लिंक मिलेगा जहां से आप ज्वाइन करके NIOS की दुनिया में अपडेट बनाए रख सकते हैं। और इसके अलावा हमारे कुछ कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे जहां से आप हमें अलग-अलग पर्पस के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, wish you all the best.